प्यारे हैं मित्रों नमस्कार ESP सुकला चैनल पर आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत हैं मैं रगवन्सी सर जानते तो हो आप लोग फिर भी परिचय बताना जरूरी है रगवन्सी सर आपको देख रहा है लिखा हुआ है लोवर PCS मुख्य परिच्छा ये लोवर PCS मुख्य परिच्छा के लिए आपको क्या भारती इतिहास से परचित कराएंगे सिलेबस सबका देख लेना है आप लोग हमारा सिलेबस तो यही है देखने में किवल एक लाइन लग रहा है इसमें है जादे बहु जादे है ये देखे भारती इतिहास एवं भारती राष्टी आंदूलन नेशनल मॉवमेंट नेशनल मॉवमेंट तो भारती इतिहास जो लिखा गया है इसको बहम में मत रहिएगा भारती इतिहास में आपका जानते है कुल चार पार्ट आ जाएगा ये देखिए प्राचीम भारत का इतिहास पहला दूसरा मद्यकालीन भारती इतिहास तीसरा आधुनिक भारत का इतिहास आधुनिक भारत से ही काट करके विशेश रूप से आपको दे दिया गया है क्या नेशनल मॉवमेंट भारती रा हलाकि वहां से कोश्चन ठीक ठाक रहेगा इसलिए कि modern history से निकाल करके यहाँ सलेबस को लाया गया है ठीक है और चौथा पार्ट जिससे पढ़ने और पढ़ाने वाला दोनों कतराते हैं उसको रगवंसी सर बड़ा सांदार ढंग से आपको ले करके आएंगे क्या नाम है उसका है साउथ इंडिया यानि दक्षिण भारत का इतिहास दक्षिण भारत के इतिहास में बहुत सब कुछ है संगंकाल है त्रीकोणात्मक संघर्स है पाल प्रतिहार राष्ट कूट अपल बलव है चोल है यह तो इधर हो जाएगा और मध्यकाल में जाएंगे जब मध्य मध्यकाल जो लिए कि इसमें भी दो साउथ इंडिया से विजेंगर बहुमनी राज्ज मरभारत को Changing यह आनसेंट से यह जो देखें है न चलिए मतलब parenting मिला के इसमें आप खिचड़ी मत बनाए भारती इतिहास में चार पाइट आपको पढ़ना है प्राचीन भारत का इति आएंसेंट हिस्ट्री मैडूएल हिस्ट्री माररन हिस्ट्री और साउथ इंडिया तो हम लोग क्या करते हैं अभी हम लोग इसमें नहीं फस्ते हैं यह देखिए यह आपका लंबा पार्ट है एंसेंट में विशेश रूप से यह लिखा हुआ है भारती राष्टी आंदोलन तो भारती राष्टी आंदोलन को हम लोग पहले पढ़ लेते हैं तब यहां प्राचीन भारत का इतिहास मद्देकाल आधुनिक ऐसे दच्छिड भारत आएंगे इसको लिखने का कारण समझ रहा है विशेश रूप से लिखा है इसलिए कोश्चन यहां से ज्यादा बनेगा हलाकि देखिए ज्यादा बने चाहे कम बने आप रगुबंसी जिस भी टापिक को टच करेंगे उनको तोड मरोड करके सब कुछ बता ले जाएंगे हमारे डिक् अधीअर्ग्यरा की पढ़कर के सुरच्चित रहेंगे हब यह थोड़ा सा छोटा पार्ट है इसलिए को पढ़ा के हटा लेंगे एक पार्ट आपको पूरा हो जाएगा फीर तब हम चले आएगे इस पर तो आराम से इसको लिखर करके चलते रहेंगे सब्साहिए चला जाय कि आधुनिक भारत के इतिहास में भारती राष्टी आंदोलन पहले के लिए आधुनिक भारत के इतिहास में अभी कुछ पीछे छुटा हुआ है भारती राष्टी आंदोलन वह ऐसे तो आप देख रहे हो 1885 से जो नेशनल मोमेंट लिखा गया है न वह 1885 से 1947 नरम दल काल ती गरम दलकाल, गरम दलकाल, गांधी काल, किन्तो हम लोग क्या करेंगे न, अपने सुरचित रहने के लिए सेवर 1857 से शुरू करते हैं, 1857 से लेकर 1950, ये पूरा एक किनारे लगा देते हैं, तब हम चले जाएंगे, जानते हैं कहां, प्राचीन भारत के इतिहास पर इतिहास जा नने का साधन, तो आप लोग इसकी अंतरगत लिखिए, हेडिंग दिखाओ आप, 1857 का महान बीद्रो, महान बीद्रो, चले, अब आप लोग डेमो में 4-5 क्लास जो जा रही है, डेमो लेते रहे, किन्तो हमारी क्लास, इसलिए बिशेश रूप से नहीं जा रहे हैं, कि डेम के लिए जा रही है, ठीक है, हमारी विशेश रूप से क्लास ही से इस्टार्ट हो गई है, ठीक, चलिए, आगे बढ़ाते हैं, 1857 कोश्चन आया है, 1857 के बीद्रो का कारण, देखें, कोश्चन बना के पढ़िए सरल हो जाएगा, भारती जनता का, अंग्रेजों द्वारा, ओ मानवी ये सोसण, लिख लिजिए, बिद्रो का, बिद्रो का कारण, आपके मुखे परिच्छा के लिए, मुखे परिच्छा में जानते हैं, रटा रटा या जी के टाइप कोश्चन नहीं रहेगा, थोड़ा सा टेक्निकल रहेगा, अंदर जाके समा, कांसेप्चुल कह लिया जाए, ठेक, तो अठारा सो संतावन के वीद्रो का कारण, एक लाइन में पहले नोट कर लिजिए, फिर हम जाएं, भारती जनता का ओमानवी है, देख रहा हैं, ओमानवी है, सोसण, सभी छेत्रों में सोसण हो रहा है, अंग्रेजों द्वारा गलत नीती अपनाई ग ही हैं, यह देखिए, गलत नीती अपनाने के कारण, आप देखोगे, तो सभी छेत्रों में सामाजिक छेत्र आर्थिक, सामाजिक आर्थिक, धार्मिक, राजनितिक, सभी छेत्रों में अंग्रेजों की गलत नीती सोसण हो रहा है, अरे वाई, क्रांती वीद्रों एक दिन म नहीं होता है भहुत सारी गुसा आक्रोस अंदर भरा पड़ा रहता है तब एक दिम बेश्पोर्ट होता है आपका कहना है कि सोसल छेत सामाजिक छेत्र में बीरोध का कारण क्या था विद्रोह का कारण तो अंग्रेज अपने को गोरा मानते थे हम भारतियों को काला सूर कह कर कारते थे कि एक काला सूर अरे भाई कोई भले सावला हो कि तो उसके अंदर आक्रोस घुस्सा ठीक है आने दो समझ तब तुम्हारी बेटा गोरी चमडी हम बताऊंगा है अत्तारा सो संतावन के बीद्रोह का एक कारण काला एवं गोरा की गलत नीटी देख रहे हैं आपका काना आर्थिक छेत्र में आर्थिक छेत्र में अंग्रेज दोनों हाथों से भारती धन को बटोर का इंगलेंड भेज रहेते हैं यहां तक तो ठीक है भारती अंग्रेजी कपड़ा को भारती बाजारों में उतार दिये तो हम आप क्या किये कि हीरो हीरोईन बनने के लिए अपना कपड़ा उतारे अंग्रेजों का कपड़ा पहिंतर घूमने लगे यह नतीजा क्या निकला कि जितने हमारे हम लग कुटी रूद्देव चल रहते सब बंद हो गए और अग्रेजी कपड़ा पहिंदने से भूख जाएगी आक्रोस लोगों के अंदर कि यही अंग्रेजी वस्त्र को भारती बाजारों में उतार कर हमारा लग कुटी रूद्देव नस्त करा दिया आने दो तो समय अक्रोस गुष्षा तब बताऊंगा अरे यह देखो सामाजीक आर्थिक धार्मी छित्र हमारे अरे वाही यह तो बहुत बड़ा कारण बना था आगे साहिनिकों को भी देशों में भेजने लगे विदेश साहिनिक जाननी को तैयार नहीं विद्रों आक्रोस ठीक है और छेत्र में आप भले छेड़ छाड कर लो किन्तु अगर धर्म के छेत्र में छेड़ छाड करोगी अंग्री जो तब नहीं छोड़ेँगा तब करांती पीछे की बाते हैं सब अभी अम लेके चलते हैं सा राजिनीति हड़ अपनीती डाक्ट्रीन आप लैप्स बाद में जब हम आधुनिक भारत का इतिहास 1857 के पीछे उठाएंगे तो तब हम ले आएंगे डाल हो जी कि डाक्ट्रीन आप लैप्स हड़ अपनीती 1857 के बीद्रो का एक कारण बना ठीक है कुल मिला करके सामाजी कार्थिक राज़नीति चेतरों में गलत नीती भारती जन्त देख रहें निकल गया ना भारती जन्ता का अमानवी सोसर थारासों संता अमनिके बीद्रो का बीद्रो की खास विसेस्टा क्या थी हेंदो नोट कर लिजिए बहुत सांदार कोश्चन है ये भी आपके मुखे पर इच्छा के लिए विसेस है जो नीचरे हेंदो मूसलिम हिंदू मुसलिम नोट कर लिजिए एक चीज़ और है देखिए कि क्लास डेमो लेने के बाद आप क्लास पढ़ते हैं ना पढ़ते हैं यह प्रस्नाप का है किन्तु चू इस समय घंटे की वीडियो जा रही है इसका नोट्स बनाना पड़ेगा आप हमारी एक एक बाद नोट्स बना लेजिए फाल्टू प्रशन पर मैं नहीं जाता हूँ भले चिलाता हूँ तो वाजी प्रस्न पर चिलाता हूँ अरे भाई लगेगा है आपको नोट्स बना लेगे तो लगेगा ना कि हाँ यह घंटा रगवन्सी सनने बनाईए अगर न लिख रहे हो तो आप लिखो बार बार हम जो और दे रहे कैसे 1857 के बीद्रों की खास विशेष्टा हेंदो मुसलिम दोनों बढ़ चड़ करके बीद्रों में भाग लिए दोनों का लक्ष अंग्रेजी सामराज्य को उखाड फेको किलियर हो गया न कि 1857 के बीद्रों की खास विशेष्टा हेंदो मुसलिम हेंदो मुसलिम दोनों बढ़ चड़ करके भाग लिए और दोनों का उदेश था अंग्रेजी सामराज्य को उखाड फेको 1857 के बीद्रों को अरे एक उर्दू सायर उर्दू सायर अभी हम डिटेल जा रहे थोड़ा पहले ंजर उपर कुछ भोमी का बंजा था ना बढ़ाते मिरजा गाली उर्दू सायर मिरजा गाली मिरजा गाली बड़ा सांधार कोश्चन है हो सकता है लोर में आ जाए आपके मिरजा गाली ruling म अपने आँखों देख सहा था मिरजा गाली का जियन्मा गरा में जिन्मा अगर में मृत्तु दिल्ली में हुई थी याद रखिए दिल्ली में हुई थी 1857 के बीद्रो के समय बृतेन का प्रधान मंत्री ये देखिए बृतेन का प्रधान मंत्री पार्म इस्टन था प्रधान मंत्री है और भारत का नोट कर लिजे भारत का गवर्णा जन्र लार्ड केनिंग भारत का गवर्नर्जरन लाइड केनिंग 1857 बीद्रो के समय अपना मुख्य केंदर कहां बनाया था प्रयाग राज अपने बताते हैं अप लोगों को बता देते हैं इलहावाद को मुख्याले बनाया था चलिए ये आपका किलियर हो गया इतना किलियर हो गया पारमेश्टल लाइड केनिंग सावाजी कारण बने थे किन तो आपको भी से इस ध्यान देना है तातकाली कारण अठारा सो संतावन के बीदरों का तातकाली कारण आप लिखो हम बोले चल रहे हैं पुरानी लोहे वाली बंदूक यही से समस्या उठी थी बंदूक का नाम क्या है लिखिए पुरानी लोहे वाली बंदूक ब्राउन गयेस बंदूक का नाम है ध्यान दिजिए बंदूग का फिर बोल दिए बंदूग का नाम है ब्राउन गयस को हटाओ अंगरेजों का तर्क था कि इस लोहे वाली बंदूग को हटाओ और राइफल ले आओ राइफल का नाम क्या है निव इन फिल्ड राइफल निविल फिल्ड राइफल लाया गया ठीक है यहां तक तो इसकी अस्थान पर इसको लाया गया ठीक अब चलिए यहां तक तो बाट ठीक है राइफल के लिए जो कार्तूस बनाया गया है कार्टूस गाय वं सूर के चर्वी से बना कार्टूस यहां तक भी ठीक है कोई बात नहीं है संतोस कर लूँगा किन्तु कार्टूस राइफल में लगाने का जो तरीका लगाए न यह देखिए कि ऐसा कुछ सफिट किये कि बीना कार्टूस मुँँ में ले जाए कि नोचो पहले तब कार्टूस राइफल में फिट होगा जब दाथ से नोचने वाली बात आई तो हमारे भारती सैनी क्या किये ले जाकर के कि इस बात को जोड दिये किस से ये देखिए इस बात को ले जाकर जोड दिये धर्म से अभी बता रहे थे न ये हर जगा से समझावता कर लूँगा किन्तु धर्म से समझावता अंग्रे जो नहीं करूँगा इसके लिए मर मिटूँगा या तो मार डालूँगा या मर क्लियर ने यह देखे अब यही से उठाते हैं आगे बहुत सारी बाते हैं देखे वीडियो आप जरूर पढ़िएगा रगुबंसी सर पढ़ना आगे आपका मन है क्या करेंगे किन्तो एक घंटे लंसम 55 मिनट 50-60 मिनट की वीडियो जाएगी साथ तो नहीं 50 और 55 के बीच वीडियो रहेंगे पूरा 1857 का वीडियो आपको किलियर कर देंगे भाई आपको पढ़ाए है तो उस वीडियो को पढ़ लिजिए आगे जो भी इच्छा हो आपकी यह मेरा रेक्ष्ट है आप लोगों से ठीक ना चलिए आगे बढ़ाले चलते ह है आगे क्या है कि अब इसी बिरोध होने लगा धर्म के में अब इसी धर्म के बिरोध में आगे देखिए कि बारक पूर चाओनी यह देखिए का बारक कलक टा मेरट नहीं बारक पूर अहम पूरी बात लिए का तरप्रदेश ब्रामर सायनिक बलिया निवासी यूपी क्या नाम है मंगल पांडे मंगल पांडे कब मंगल पांडे 29 मार्च ये देखिए 29 मार्च 1857 को अपने अंगरेज अधिकारी ये देखिए क्या नाम है अंगरेज अधिकारी को गोली मार कर इसकी हत्या कर दिया बाग की हत्या कर दिया और दूसरा जो अंगरेज था उसका नाम था हेवसन हेवसन को गोली इसकी हत्या नहीं इसको गोली मारा था और इसका मर्डर बाग का मर्डर और हीवसन को गोली मार दिया अंग्रेज आगे बढ़ाईए इसी को अंग्रेज मंगल पांडे के बटालियन 34 इंफिंट्री या 34 इंफिंट्री या नाई लिख लिजे थोड़ा सरल लहेगा 34 को नहीं भोलना है आया हुआ कोस्चन अंग्रेज मंगल पांडे के बटालियन 34 इंफिंट्री को भंग कर दिये भंग करके भंग करके क्या किये देखो आठ अप्रेल 1857 को मंगल पांडे मंगल पांडे को क्या दे दी गई थी आठ समय याद रखेगा आठ अप्रेल 1857 को मंगल पांडे को क्या दे दे गई यह फांसी दे दी गई थी आप से कोश्चन पूछा गया है कि 1857 के बिद्रोह में बिद्रोह के समय में बैरकपूर का कमांडिंग अपसर लिखे तो के 1857 के बिद्रोह के समय लिखे तो हैं बैरकपूर चाओनी बैरकपूर का कमांडिंग यह लिख देते हैं बैरकपूर का कमांडिंग अपसर बहुत बढ़िया कोश्चन है ये देखे कमांडिंग अपसर कौन था नाम है उसका हैर से हैर से कमांडियंग तकमांडिंग अपसर था क्लियर पहले इतना आप क्लियर कर लीजे तब हम आगे बढ़ते हैं कि पुराने लोह पुराने लोहे वाली बंदोग ब्रावन गैस के अस्थान पर रंगरेज हटा करके मियोरी इन्फिल्ड राइफल को लाने का निरड़ाई किये गाए वन सुवर के चर्वी से पने कार्तूस के वीरोध में बैरक पुर्चाओनी का ब्रामण सैनिक बलिया निवा से 29 मार्च 1857 को अपने अंगरेज आपीसर बाग को गोली मार कर हत्या कर दिया और हीवसन को गोली मार दिया अंगरेज अंगरेज मंगल पांडे के बटालियें 34 सियंग आए यन नाई को भंग करके 8 अपरेल 1857 को मंगल पांडे को भासी दे दिये थे 1857 के बीद्रों के समय बैरक पुर्चाओनी का कमांडिंग आपीसर नोट कर लिए आपीसर हैर से था आगे इसको हटा लेते हैं आगे फिर 1857 का बीद्रों मंगल पांडे से आरंब नहीं माना जाते हैं इसलिए आरंब नहीं माना जाता है ना कि ये इंडिविजुली घटना थे ब्यक्ति घटना 1857 का बीद्रों कहां से आरंब माना गया है मेरट से पहला कोश्चन आ पहले बात भाई ये तो कामल कोश्चन है सब जानते हैं मेरट से आरंब माना गया ठीक है दस माई को आप याद रखेगा दस माई अब देखेगा क्या यही से जोड़ रहे हैं मेरट के सैनिकों से जोड़ रहे हैं कि दस माई 1857 को मेरट के क्या मेरट के सैनिक अंगरेजी सरकार के खिलाब विद्रोछ चेड़ दिये गुरूब बनाकर के दोस माई को विद्रोछ कर दिये रातो रात भ्यांदी जी रातो राती 11माई 1857 को विद्रोट मेरट के सैनिक दिल्ली पहुँच गए दिल्ली पहुँच कर फिर देखिए 12 माई 1857 को दिल्ली पर अंग्रेजों को पीछे ढगे दे दिल्ली पर कबजा कर लिए ये देखिए मेरट के सैनिक दिल्ली पर कबजा करके अंग्रेजों को पीछे ढगेल दिये ढगेल तुम अंग्रेज हमारे भारत का हिंदुस्तान का बादसा नहीं बलकि हिंदुस्तान का बादसा मेरट के सैनिक किसको बना दिये ये देखिए बहादूर सा अंतिम मुगल बादसा लिख दीजिएगा मुगलों में पढ़ाएंगे भारती इतिहास में घबडाईएगा नहीं अब बहादूर सा दूती या ब्रैकेट में लिख लिए जफर बात ये कहिए नाम अभी फिरा मेरट के सायने का अंग्रेजों को पीछे ड़केल कर बहादूर सा दूतिये को हेंदोस्तान का बादसा घोसित कर दिया अंग्रेजों ने कहा जहरू को तुमारे बातसा को बताता हो चलिए ये 12 मई की घटना है मई भीता मई जून जुलाई अगा सितंबर 20 सितंबर चले जाएए 20 सितंबर ध्यान दीजिए 20 सितंबर 1857 को अंग्रेज फिर से दिल्ली पर कब जा ये देखिए और बहादूर सा दूतिये को हुमायू के मकबरा से नोट कर लीजिएगा बहादूर अंति मुगल बात सा बहादूर सा दूतियो को हुमायू के मकबरा से हुमायू के मकबरा के बारे में हम बात में बताएंगे यहां नहीं टच कराना दिल्ली में हाजी बेगम बनवाई थी अपने पती के याद में हमीदा पानू बेगम हुमायू के मखबरा में जा करके छिप गया हुमायू के मखबरा से बंदी बनाकर बहादूर साथ दूतिय को अंग्रेजों ने कहा इसको देश से ही निरवासित करतो देश से बाहर भेज़ दो इतना दूर भेज़ दो कि फिर इसको नसीब न हो अपने देश मे आने का अब देखे बंदी बना कर बर्मा की राजधाने ये देखे बर्मा की राजधाने रंगुन नोट कर लिजे रंगुन में निरवासित कर दिए भेजदी ये इसको नोट कर लिजिए अच्छा कोश्चन है क्लियर तो हो गया इतना है आपके लिए कर लिजिए तो फिर हम एक चार्ट बनाते हैं बूरे भूर्ड का चार्ट भर देंगे अभी उठा करके आपको आप देखे क्या हो एक बार आओर इस वार तो हो गया स्यारम माना गया दस मई अठारस संतावन सुनिए कर दैंस मिला लिजिए का पीचे कर लिजिए इसलिए में रिवीजन कराते हैं कि दस मई 1857 को मेरट के सहिनिक अंग्रेजी सरकार के खिरा विद्रो छेड दिये रातो राते गळा इरह इसलिए ग्यारम मई को रातो रात मेरट के सह निग दिल्ली पर कब्जा करके अंघ्रम मई को मेरट के दिल्ली पर कबיס कर आन्ति मुगल वासा बहादूर सादूतिये को हिंदूस्तान का बादसा घोसित कर दिये किन्त 20 सितंबर 1857 को अंग्रेज फिर से दिल्ली पर कब्जा करके बहादूर सादूतिये को बंदी बना कर बर्मा की राजधानी रंगून भेज दिये रंगून में 1762 में शोर या दरना रखे ना है म epic हो गये रंगून में ही बहादुर सा दूति'm Ой की समिंद is 5857 KB edpar निम्ना स्थानों पर चार्ट बनाएं कापी को पलट दीजिए उल्टा कर दीजिए 1857 का बीद्रो भारत में निम्ना स्थानों पर ये देखे आठ नव स्था हमारा तो बोल्ड पूरा भर जाएगा तेकर आप भी कापी पलट करके बना ये चार बीद्रो पहला तीन पार्ट बनाते हैं बोल्ड में हम लोग एक नंबर पे हम लोग उपर से ही लेके आते हैं ये देखें आहरी मिटों बीद्रो का अस्थान ये देखें ये बीद्रो का अस्थान मतलब कहां कहां बीद्रो हुए थे आठ नव अस्थान अभी अभी ये ये चार थो दूसरे पार्ट पे क्या है भारती नेत्रीत्व करता भारती नेत्रीत्व करता ये देखें ये ये हैं दूसरे अस्थान पर बन गया है ये हैं ठीक तीसरे अस्थान पर क्या रहा है ठीक यही सिती बदल दी आंगरेज आंगरेज नेत्रित्व आंगरेज नेत्रित्व करता थोड़ा सा जगा छूटना चाहिए सम्या यह है यह है यह है देख रहें तीन पाइल्ट बना है आगे चलते हैं एक चार्ड आठ नव अठान आ रहें यह देखिए दिल्ले जैसे बीद्रो आपका आरम हुआ कहां दिल्ली में तो दिल्ली में काउन भारती नेत्रित्व का दो थे एक तो आप नोट कर लेजिए बहादूर साह अभी बता क्या रहे है बहादूर साह दूति या ज्यफर और दूसरा इसी का रिशेदार थाये भी आया वो ज्यफर बक्त खाँ यह देखिए यह यह बहारती नेत्रित्व यह ज्दा आया है अभी पूरा चबूरा भरेगा अच्छा अंग्रेजों में और कहीं का नहीं आया है किवल जासी का पूछा गया है कि जासी में अठा जासी में अंग्रेजी से ना कनेत्री तो कौन किया था था ही उरोज किन्तो हम आपको सूरच्छित रहने के लिए सब नोट करा दे रहा है पूरा का पूरा देखेए यल आंग्रेजीों में दो थे एक निकोल सन निकोलसन और हडसन ये देखे ये या नोट कर लिजे हो सकता है कुछ चेंज कर दे अभी तक तो नहीं आया है निकोलसन हडसन आईए दूसरे नंबर पर चलते हैं पहले आप आठो नो का चार्ट बना लो उसके बाद हम फिर सुनाते हैं लेक्चर कानपूर का भारती नेत्रे दो है एक तो नाना साहव और एथा तात्या टोपे नोट करिए एक है तात्या तात्या टोपे चलिए इधर कौन है इधर है कानपूर लखनव दोनों का ये कही है अंग्रेज नेत्रित की या था कैम्प वेल नोट कर लिजिए कैम्प वेल और इधर निकूलसन हडसन चलिए लखनव लगा लिजिए पतीसरे नंबर पर लखनव तो लखनव बेगम हजरत ये देखे नोट कर लिजिए बेगम थोड़ा घना घना लिख रहे हैं कि जगह मिलना चाहिए बेगम हजरत महल ये ही है कैम्प वेल ही है नोट कर लिजिए कैम्प वेल ठीक चलिए लखनव के बाद हम लोग चले आते हैं जहासी चले आईए जहासी तो जान रहे हो आप लोग जहासी में दो है कार क्या नाम है एक तो महारानी नोट करिए महारानी लक्ष्मी भाई लक्ष्मी भाई तात्या टोपे यहां भी था और यहां भी है दोनों के साथ है तात्या टोपे ठीट और यहां यही एक परिछा में आया हो ही रोज इसको भी सेस रूप से जालिएगा ही रोज एक कमेंड भी किया है लक्ष्मी के ऊपर अभी बताते हैं कैंप विल दोनों कानपूर लखनव दोनों ध्यां रखेगा निकोलसन हड़तन देखने याद करने के लिए हम आपको क्या क्या तरीका अपना रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं पांच नंबर पे चले आए उसी प्रकार पांच नंबर पे आप चले आओ फटेपूर यह है आप फटेपूर फटेपूर सिकरी नहीं फटेपूर सिकरी को अकबर बसाया था हमारे जो कांपूर और प्रयाग राज के बीच में है फटेपूर क्यों है अजीम उल्ला अजीम उल्ला यहां अंग्रीजू में कौन था जनरल रेनार्ड नोट करिए अंग्रीजू में जो था नहीं यहां से नोट कर देते हैं कि जनरल ए आए से आमको इससे लिखना चाहिए थोड़ा जगह में जाती दिख रहा है दिख रहा है जनरल रेनार्ड यही फायजाबाद का भी नेत्रित किया है ध्यांदर रखना च्छ नमबर पे आ रहा है फायजाबाद फायजाबाद में बड़ा करांदिकारी बंदा था मौलबी अहमद उल्ला उल्ला नहीं मौलबी अहमद उल्ला यह देखे यहां साथ नमबर आ जाईए इलहाबाद बनारस इलहाबाद प्रयागराज बनारस लियाकत अली नोट करिए लियाकत अली लियाकत अली कर्नल निल अंगरेजों में है कर्नल कर्नल निल यह देखे यह कर्नल निल और आठ नमबर आठ नमबर आपको कर्नल निल हो गया और बरेली नोट कर लिजिए बरेली बरेली खान बहादूर खान बरेली में बरेली खान भारती ने तिर्ट करता बहादूर खान देखे खिशडी मत बना दीजिएगा खान बहादूर खान बीसेंट आयर अंगरेज था बीसेंट वीसेंट आयर एक और है एक और है अब हम उसको न यहें सामने लिख देते हैं इसको अब लोग लिख लिख लिए हो इसको हटा करके यह कौन है नावा पर जो है नव नमबर पर जो है यह है जगदीस्पूर बिहार जगदीस्पूर ब्रैकेट में बिहार कौन भारती में जनरल टेलर यह हुआ आपका ठीक किलियर हो गया आपनों का अच्छा चलिए अब क्या करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा किलियर कर देते हैं सुन लिजिए कि यह अंगरेजों का जो किताबों में दिया है न दस किताब उठाएंगे तो दस बड़ा फ्लक्चुएट है बड आ चुके हैं एलो में थोड़ा है हेर फेर तो आप टेंशन में मत आईएगा ठीक है प्रयास किये हैं कि जिस पर सर्वसमती बनी है वही दिये हैं आप इसको डीटेल करना है आपको कुमर से अब आप डीटेल हम लोग यही से करते चलते दिल्ली का तो हमारा आपका हो चुक सब्सक्राइब कि नाब करते हैं यह दो चस repent 119 कैसे बन रहा है कान पूर में देखिके क्या कर Nice करहा है Friends कान यसके बारे हेест जितना कोश्चन बना है सभम बता दोदे हैं फृइ इस चीज़ कानपूर में आप नाना सहाब लिखे थे नाना नाना सहाब कानपूर का पेसवा क्या नाम है कानपूर का पेसवा बाजीराओ नोट कर लेगे बाजी राव सेकेंड का दत्तक पुत्र कौन था कोश्चन आया है दत्तक मतलब गोद लिया हुआ पुत्र कौन था आप देख रहे हैं नाना साहाब कोश्चन बन गए आपका नाना साहाब कानपूर में जब अंग्रेजो की सेना भारी पड़ने लगी तो नाना साहाब क्या किये जानते हो नाना साहाब भग गई किधर की तरब नेपाल की तरब भग गई नाना साहब उसके बाद नाना का पता ही नहीं चला नाना कहा चला गया गुम नामरित हो गई गुम नामरित हो गई पता ही नहीं चला मरित भी नहीं चला ये तो नहीं पूछा कि नाना साहब के बच्पन का नाम बताओ धोंदू पंद ये देखे नाना साहब के बच्पन का धोन्धू नाना सहाब के बचपन का नाम धोन्धू पन फिर कोश्चन लिखिए कि नाना सहाब का नाना सहाब का सेना पती नाना सहाब का सेना पती तात्या टोपे आप लोग नोट कर लिजिए नाना सहाब का सेना पती कमांडर चीप कमांडर सेना पती तातर फिर आप से कोश आपका प्रमुक सलाकार अजीम उल्ला इसलियर में इसको मिठाए नहीं है इसी के साहरे आपको बता ले जाएंगे अजीम उल्ला देख रहें कई कोस्चन बता दिये हैं कानपूर फिर इसको बता ले गए कानपूर का पेसवा बाजीरादुतिय का दथक पुत्र नाना सहाब पांत में नेपाल की तरफ चला गया, नाना साहब की मृत्व हो गई, नाना साहब की बच्पन का नाम धोन दूत, नाना साहब का कमांदर इन छेप सिनपती तात्य टूपी, नाना साहब का प्रमुक सलाकार अजीम उल्लाद, ठीक आगे बढ़ो, आगे बढ़ेंगे हम लोग क्या हो रहा है आगे देखिए आगे हुआ है यह लखनव में आए आवध का नवाब क्या नाम था आवध का नवाब वाजिद अली साध्यान दीजे इसी का बेगम का पती था वाजिद नोट कर लिजिए वाजिद अली अवध का वाजिद अली साध्यान अंग्रेज दिमाग लगाए कि पती पत्नी को इतना दूर भेज दो ना कि ये दोनों कभी मिली न सकें दिमाग लगाए अंग्रेज देखे अंग्रेज क्या किये कि अवध के नवाब वाजिद अल सब कलकत्ता जाओ प्रयास करके भी नहीं मिल पाओ गया रहे भाई लखनव बनारा से इलावात कुछ होता तो समझ में आता दो चार घंटे में पहुच जाएंगे कोई लखन बेगम हाजरत महल भी पीछे नहीं बेगम हाजरत महल अपने अलप वैस्क नावालिक चार पांच वर्ष का पुत्र था क्या नहीं बिरजीत साह यह देखे बिरजीत आप बिरजीत आप बिरजीत शाह बिरजीत कादीर भी कह सकते हैं बिर्जीत कादिर को नवाब की गद्दी पर बैठा करके भयानत लड़ाई लड़ी अंग्रेजों के साथ कि तो लखनव में अंग्रेजों की सेना भारी पढ़ने लगई लखनव ये बेगम अच्छा लखनव आवद लखनव का मतलब उससा आवद आवद है अभी एक कोश्चन और बता पहले देखे बेगम हाजरत महल बेगम भी चली गई अंत में किधर को नेपाल की तरब चली कई लखनव आप से पूछा गया है कि अठारा सो कोश्चन बना देते हैं आप भी कोश्चन लिख लिजिए अठारा सो संतावन के बीद्रों के समय अवद अवद मतलब वही लखनव पजा अवद का अंग्रेज रेजीमेंट कौन था अंग्रेज रेजीमेंट जेम्स जेम्स जेम्स आउट्रम था अंग्रेज रेजीमेंट अवद का अंग्रेज रेजीमेंट जेम्स आउट्रम था ठीक है आगे बढ़ाते हैं आगे हम लोग चलेंगे तो इसको हम लोग थोड़ा मिटा लेतें किलियर तो हो गया लखनव की बेगम वजीद अलीसा ये किलियर हो गए आपका इतना जगह खाली कर लेते हैं इतने में पढ़ा लेंगे हम किलियर कर ले जाएंगे ए यह चलिए आ गए हैं लोग जासी यह देखिए जासी अब जासी पर सुनों आप क्या हो रहा है अठारा सो तीरपन बताए है कि लाल डल हो जी लाल डल डल हो जी डाक्टरिन आप लैप्स की तरब आच्छा लैप्स के तहट अठारा सो तीरपन में फिप्टिथरी में जासी को हडप लिया था महारानी लच्षमी बाई का पती गंगा धर्राव लिख लिएगा गंगा धर्राव था नियसंतान थे दोनों दामोदर नाम का पुत्र संतान दत्तक पुत्र था गोद लिये थे अंग्रेज दामोदर गंगा धर्राव की मिर्त हो चुकी है अंग्रेज गंगा धर्राव के पुतर दामोदर को जहासी का मालिक बनने से इनकार के लक्षमी दामोदर को अपने साथ रखो कि तेरा दामोदर तेरे जहासी का मालिक नहीं बनेगा लक्षमी ने कहा का पती किम्रे तो हो चुकी है पुतर जहासी का मालिक नहीं बनेगा चुड़वादे तिमें जासी में अगरे जो किसे ना भारी पढ़ने लगी अब देखे गदारी होगी कि लक्षमी बाई और तात्या टोपे ये दोनों क्या कि जासी छोर का मद्ध्रदेश गवालियर ध्यान दिये मद्ध्रदेश गवालियर ये दे के मद्ध्रदेश गवालियर के किले पे जंडा लहरा दिये जंडा लहरा ने लगा कि तो गवालियर का गदार महराजा सिंधिया आज भी है इनका परिवार जो है एक कांग्रेसी है सब जो है कि वुलूग कांग्रेशी होंगे बुरा मान जाए कि संधिया गत्दार संधिया वा रे बापरे बाप युद्ध चल रहा है इदेखो जहंडा लहरा रहा है ये संधिया क्या किया हैं अंगरेशीessa द्रा भा किसको प्राप्त हो गई बीर गती को प्राप्त हो गई इसी पर हेवरोज क्या कहा था कि ये सोई हुई महिला सभी भारती करांदिकारियों में एक मात्र मर्द है नोट कर लिजिए कि सोई मृत हो चुकी है महिला सभी भारती करांदिकारियों में एक मात्र मर्द है ये ही रोज बोला था लच्मी बाइ का जियन 1835 बनारस के गोल घर नोट कर लीजी और लच्मी बाइ के बचपन का नाम लच्मी बाइ के बचपन का नाम क्या था लच्मी बाई के बच्पन का नाम मनिकडिका था मनू मनू लोग बुलाते थे लच्मी बाई के बच्पन का नाम मनिकडिका था मनू करके बुलाते किलियर हो गया ने चलिए फते पूरी अजिम उल्ला तो सलाकार था ये बड़ा क्रांधिकारी था मौल भी फैजाबाद मौल यही अठारह सो संतावन के बीद्रो में मौलवी अहमद Ulla एक मातरबंदा ऐसा था जो अंग्रेजों के बिरुद। जिहाद का नारा दिया था जिहाद का मतलब ब्रैकेट में लिख लिखे धर में युद्ध धर में युद्ध क्या कहा था आए देखो जिहाद का नारा यही एक मात्र बंदा दिया है काया था कि हिंदू हो चाहे मुसल्मान हो खड़े हो जाओ हिंदू हो मुसल्मान हो सब लोग खड़े हो जाओ काफीरों अंग्रेजों को देश से ख़देड़ दो पूरे देश में आवाज गूजने लगी इनाम घोसित कीजे थे अंग्रेज इसके पूर किंतुवंत में क्या कीए थे कि 18-7 ठाउन में ही रुहेल खंड में गोली मार कर अंग्रेज मौलवी अहमादूल्ला की हत्या कर गोली का प्रस्न नहीं आया है जिहाद का प्रस्न आया है और कमांडर इन चीप तुमा लिजे उधर तो ठीक है मौलवी अहमादूल्ला एकिलियर हो गए आपका चले आए बरेली में खान बहादूर खान अंट में अंग्रेज फासी दे दिये थे खान बाद अब हम लोग देखते हैं किसको यह तात्या टोपे को देखेंगे तात्या टोपे अंग्रेजों के अब यहाद देखेंगे तो तात्या टोपे नाना साहब के साथ गया नाना भी मारे गये तात्या टोपे महारानी लच्मी के साथ है लच्मी भी गई अभी इसकी हाल देखे तात्या टोपे अंग्रेजों के बिरुद जो सीवा जी राजासान और मध्य परदेश के जंगलों में छिप करके अंग्रेजों के बिरुद छापा मार गुरिला युद छापा मार युद आमने सामने नहीं बलकि च्छत्रपती सीवा जीं इसको लड़ते थे ना आएक मान-शापा मारियुद अंगरेजों के विरुद जारी रखा किन्तू, तात्यय टोपे का गदार मित्र गदारी होने जा रही है तात्यय टोपे का गदार मित्र ये देखो मान-शिंग मान सिंग अंग्रेजों से मिल गया कहा कि मैं जानता हूं कि मेरा मित्र जंगल में रात को कहा सोता है अंग्रेजों में कहा बताओ तो मांगदार मान ने कहा कि आओ हमारे साथ पीछे पीछे आओ आगे मान सिंग पीछे पीछे अंग्रेज ले गया कहा देखो ये जंगल में सो रहा है जल्दी जल्दी पकड़ लिए बंदी बना करके 18 दिर के अंदर जल्दी जल्दी मूकतमा चला करके 18 अपरेल 18 सव उनसट नोट कर लिजिए तत्या टोपे के बचपन का नाम नोड करिये तत्या टोपे के बचपन का नाम राम चंद्र पांडू का लिए chuckles पांदूरंग था बच्पन का नाम ठीक यह तो हमारा आपकाaiser हो गया बच्पन का नाम रामचंद्र पूल मिला के कह लिए आ जान यह देखिए की अठारा सौ यह देखिए 1859 अठारा सौ उन्साट फिप्टी नाइन 1800 पहुंस ते पहुंस ते सभी महत्पूर्ण नेताओं स्वर्गवासी हो गए ये देखे सब चल्वसे बिचारे ये देखे जगदीशपूर एक और बता ये जगदीशपूर का कुमर सिंग अशी साल का था नवजमान घोडा चमकती तलवार लेकर के बैठा गंगा नदी के कि पतना में युद्ध हो रहा था गंगा नदी के किनारी युद्ध चल रहा था एक आई एक कुमर सिंग के हाथों में आकर के गोली लगी गोली लगी तो आप्रिशन होना चाहिए नहीं तो जहर पैदा हो ज कोश कर रहा है कोश सिंग अपनी चमकती नंगी तलवार उठाया १ाट से मारा आप एक हाट काटा गंगा जी को साउख दिया कि लोगंगा जी देख रहा है एसे बहादूर बहादूर रहे हैं, हम रोज सबेरे उठते हैं, बीर बीर रहे, रोज सबेरे उठते हैं, जल्दी जल्दी दाढ़ी बनाते हैं, दाढ़ी बनाने में कहीं ने कहीं बलेड लग जाता है, बलेड लग जाता था बड़ा टेंसन लाता है, सोचे एक बहादूर र पूरे भारत पर अधिकार पूरे भारत पर अधिकार पूरे भारत पर अधिकार अगी बढ़ते अब ये तो किलियर हो गए आपका ठीक आपको कोश्चन आए 1857 के बीद्रों का सिंबल 1857 के बीद्रों का प्रतीक क्या था कमल एवं रोटी कमल एवं रोटी अठारे था आप लोग हमारे यहां देखें कमल समरिधी का प्रतीक माना गया है यानि दिवाली के दिन देखिए कि कमल के फूल पर देवी लच्छमी को रख करके प्रार्थना की है मा लच्छमी पूरे साल मेरी समर्द्धी सुक समर्द्धी मेंटेन रखना मेंटेन रखना सुक समर्द्धी सुक समर्द्धी का मतलब पैसा नहीं सब को हसी खुसी बनी रहे सम्रिध्धी को अंगरेच छीनने का प्रयास कर रहे थे इसलिए कमल रखा गया रोजी रोटी को अंगरेच छीनने का प्रयास इसलिए कमल एवं कमल का फूल एवं रोटी सिंबल रखा गया 1857 के बिद्रों के आसफल होने का पहला कारण पहला कारण आप ही लोग थे अगर आप लोग बिद्रों में भाग लिये होते न तो आप लोगों की वज़र से बिद्रों असप matrices 1857 का बिद्रों में पढ़ा लिखा वर्ग ध्यान दीजिए 1857 के बिद्रों में पढ़ा लिखा वर्ग भाग नहीं लिया यानि उदासिन नीउट्रल यह दिके उदासिन जिसको आप लोग इंगलिज में नीउट्रल कहाते हैं कि मुझे से कुछ जो सिक्छित वर्ग था मुझे से कुछ लेना देना नहीं है जिसको लड़ना है उलड़े देख रहा है न ये इस्ति पढ़ा लिखा वर्ग भाग नहीं लिया पहला का एक कारण ये भी है दूसरा कारण क्या दिखाओ अठारा सो संतामय के बिद्रो का दूसरा ये विद्रो केवल ये विद्रो दक्षिन भारत तक नहीं पहुँच पाया विद्रो केवल मध्य भारत तक ही सिमट कर रह गया था अब ये आठ नव अस्थान बताये थे न ये आठ नव अस्थान कहां है मध्य भारत है शाउथ इंडिया में विद्रो नहीं पहुंट पया अगर पढ़ा लिखा वर्ग रहा होता है आप लोग रहे होते बुद्धिमान वर्ग तो बाहर हो गया कौन दिमाग अगर बुद्धिमान वर्ग रहा होता तो दिमाग लगा करके पूरे भारत में बिद्रों को फ़लाया होता यानि दच साउथ इंडिया ये भी बिद्रों के असफल होने का एक कारण था 1857 के बिद्रों का आसा फल होने का दूसरा कारण के भारती सैनिक ये देखे भारती सैनिक भारती सैनिक अंगरेजों के सैनिकों के अपेख्छा दूरबल साबित हुए कमजोर साबित हुए कमजोर दूरबल अरे भाई क्यों न हो ये जो भारती सैनिक थे तो सात रूपे महीने तन खापाते थे साथ रुपया में अपना दूद नहीं भी खा करके बलिष्ट बने या परिवार को खिलावे कमजोर भारती अगला कारण है कि भारतियों में ठोस योजना यानि जिसको आप लोग जोरदार प्लानिंग अरे भाई आप लोवर PCS की परिच्छा देने बीना प्लानिंग को नहीं कुछ हो पायागा अगर बहुत सारे लोग मिल जाएंगे आपको परिच्छा आने तक इतिहास पढ़ाते रहेंगे इतिहास सुरू तो हो जाता है खतम होने का नाम नहीं लेता है लोग बढ़ा उत्सा से बड़ी मीठी मीठी बातों को बोल करके इतिहास को सुरू कर देंगे उनको पता ही नहीं रहता है कि इतिहास खतम कहां होगा बारा बारा महिना पंद्रा पहिना प्लानिंग बना के नहीं आते हैं हमारी तो प्लानिंग रहती है हमारी प्लानिंग थी कि आज के लेक्चर में पूरा 18 लक्षे देखिए अर्जून के तरह आसपस्ट लक्ष का असबस्ट लक्ष का भाव था ए अठारा सो संतावन के वीद्रों के आसफल होने का कारण पढ़ा लिखा वर्ग वीद्रों भाग ही नहीं लिया यह वीद्रों दच्छिन वारत तक नहीं पहुँचा के वल मध्य वार अंग्रेजों के अस्त्र सस्त्र के सामने भारती अस्त्र सस्त्र बाउना साबित हुआ बाउना मतलब कम जोर अंग्रेजों का स्त्र सस्त्र क्वालिटी इनकी अच्छी थी हमारे आतो वही लाठी बल्लम भाला मार देंगे मार देंगे तब तक अंग्रेज मार देते थे देख रहे 1867 का वीद्रो हम आप लोगों को कम्पलीट करा ले गए हमको नहीं लगता है यह जीतना पढ़ाया हूँ आपको इससे कहीं बाहर आएगा बसरते नोट्स बने हमारी बातों पर ध्यान दीजिएगा नोट्स बना ये काइदे से और बढ़ियां से उसको एक बार दो बार रिवीजन करिए ठीक है हम बड़े हैं गुरू है आपके आपको समझा ही सकते हैं बताए हैं न कि इतिहास लोग सुरू कर लेते हैं उनके खतम करने का समय नहीं तो समहल करके समहल करके बहुत सारे चैनल चल रहे हैं कहीं आप खतरे में नफांज जाएए जब वहीं आप जाएए जहां टीम आपकी मज़़ा हमारी तो पूरे टीम पर दबाओ है कि आप अभी से आप अभी से अभी सुकला सर को हम कहके आ रहा है कि सारे टीचरों से कहा दीजिए जो कुए जो खंड शिच्छा खंड सिच्छा अधीकारी का बैश चला समय से सारे लोग पूरा करें उसी प्रकाइ लोर पीशिययस का समय से स्लिश पूरा किया जाए प्लानिंग बना के सब लोग आँए यह नहीं कि परिछा के लाज तक पता चला सिंदु सब भेता उठा लिए तो हम सिंदु सब भेता ही पढ़ाते रहा गए बहुं सारे लोग ऐसा भी करते हैं तो नहीं बच्चों कहीं भी आप पढ़िये लिखिए फोंग वजा करके समझ बूज करके कि टीम ठीक ठाक है कहीं आगे चल कर 10-15 दिन तो सब ठीक ठाक रहता 10-15 दिन के बाद गड़ कुल गड़ आने लगता है समझ रहे ना इसलिए चली अच्छा फिर मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में धन्यवाद कर दोला है और हो ऊग्छाओ वीडियो कर दूटन कर दिक ठाक राद कि अखिएश्टान कर दोला है कर दोला है